भारत एक क्रशी प्रधान देश है जिसमें धान की खेती का विशेश योगदान है वर्ष 2016-17 में भारत का कुल खाद्यान उत्पादन 27 करोर मीटरिक टन था जिसमें से कुल 4.5 करोर हेक्टेर में करीब 11 करोर टन धान का उत्पादन हुआ यानि भारत के कुल खाद्यान उत्पादन का 40 प्रतिशत केवल धान ही है और इसी धान के किसान की फसल केवल उसकी कमाई का साधन ही नहीं है बलकि उसकी उम्मीद है उसके सपने है उस फसल के भरोसे ही वो और उसका पूरा परिवार भविश्य के सपने संजोता है इस फसल के भडूसे ही किसान अपने परिवार से वादे करता है। उसका आत्मविश्वास भी फसल ही है। आत्मविश्वास वादे निबाने का, सच बूलने का और जो कहा सो कर दिखाने का। लेकिन हफूंद एक ऐसा रोग है जो केबल फसल में ही नहीं लगता बलकि किसान के आत्म विश्वास को भी लग जाता है। फफूंद फसल का उत्पादन तो कम करती ही है साथ ही उसकी गुणवत्ता भी खराब कर देती है जिससे किसान को दाम भी कम बिलता है यानी दोहरा नुकसान। धान की फसल में लीफ ब्लास्ट और नेक ब्लास्ट यानी गरदन तोड ऐसे रोग हैं जो ना तो पत्तों को पूरा पोशन लेने देते हैं और ना है किसान को पूरा उत्पादन। इसी ब्लास्ट के कारण हर सार धान के उत्पादन में 20-50 प्रतिशत की कमी आ जाती है। ब्लास्ट से खराब हुई फसल से किसान के हाथ में क्या आता है। लागत भर निकल जाए वही बहुत है। ऐसी परिस्थिती में जिस फसल की उम्मीद पर उसने अपनों से जो भी वादे किये थे वो अधूरे रह जाते हैं और वो जूटा साबित होता है। अंततह फपूंद धान के साथ साथ उसके आत्मविश्वास की गरदन भी तोड़ देती है। पेश है क्रिस्थिल का एजो ट्रिक्स। धान की दुश्मन फपूंद का सबसे खतरनाक बीमारियों यानी लीव ब्लास्ट और नेक ब्लास्ट से पूरी तरह छुटकारा। दे लंबे चमकदार दाने भरी बालियां और मिले मन चहा मुनाफा। तो अब करो हर वाड़ा पूरा। क्रिस्थिल का एजो ट्रिक्स। हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है आप